वेल्कम टु न्यू लेसन आज के लेसन में हम रिव्यू करेंगे कुछ वेबसाइट को हम देखेंगे कि वेबसाइट कैसे एड रन कर रही हैं क्या गलतियां कर रही हैं क्या सही चीजे कर रही हैं और उनमें से क्या ऐसी चीजें हैं जो आपको रिपीट नहीं करनी या क्या को बहुत मज़ा आने वाला आज के लेसन ने अब देख सकते हों यहां पर मैंने सर्च क्या मारा हुआ है डिजिटल मार्केटिंग एजिंसी जी हां डिजिटल मार्केटिंग एजिंसी यह वो लोग हैं जो प्रॉमिस करते हैं कि यह आपका बिजनस इंप्रूव करेंगे तो देखते हैं कि यह खुद क्या कर रहे हैं तो सबसे उपर देखो एक रिजल्ट आ रहा है बेस्ट डिजिटल मार्केटिंग कंपनी SEO Services इन जैपूर ठीक है और इसे क्लिक करते हैं पहली बात तो यह देखो कि यहाँ पर मैंने सर्च मारा है डिजिटल मार्केटिंग एजिंसी और यहाँ पर मुझे दिख रहा है डिजिटल मार्केटिंग कंपनी तो तो सब्सक्राइब हो क्याओं रहा है और इन लोगों ने एक एक ट्रूप बना रखा है उसी एडिजिटल मार्केटिंग एजिंसी नॉट डिजिटल मार्केटिंग कंपनी ठीक है और मैं अगर सर्च करूँ अब देखो ये कुछ मुझे दिख रहा है अब आप इसे देखो और आप मुझे बताओ कि क्या ये अच्छा है ये खराब है पहली बात सबसे पहली गलती इन लोगों ने ये जो किया हुआ है ये इनका पेज है ठीक है और ये मुझे दिख रहा है कुछ देखो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है क्यों अच्छा नहीं है ये सोच के बताओ कोई डिजाइन की तो मैं बात ही नहीं कर रहा डिजाइन से कभी मेरे को मतलब नहीं होता अब यहाँ पर अगर कोई business owner आ रहा है तो उस business owner को किस चीद से मतलब है अपने revenue से promote business digitally अब इससे क्या लेना देना है business owner उसको तो चाहिए revenue उसको चाहिए revenue तो हमें यहाँ पर बात करनी चाहिए थी revenue की प्लस यहाँ पर देखो कोई call to action button नहीं है इनके first जो इनका above the fold section है उसमें कोई भी cta नहीं है कोई भी call to action नहीं है जो की बहुत ही बहुत ही बहुत ही घलत बात है यहाँ पर call to action होना चाहिए जिसे यहाँ पर click करके बंदा you know sign up कर सके या कुछ भी कर सके अब यहाँ पर नीचे मैं आओ best SEO company in India अब देखो इतना सारा content लिखा हुआ है इतना सारा content लिखा हुआ है इससे एक चीज़ और है देखो इन लोगों ने dedicated landing page बनाया इन्हीं है Google Ads के लिए यह page खुल रहा है यह मैं guarantee दे रहा हुआ आपको इन लोगों ने dedicated landing page नहीं बनाये देखो इनकी यह इनकी website का home page है this is not a dedicated landing page अब भगवान जाने इन्होंने क्या किया हुआ है यह देख रहे हो messages messages लिखावा है यहाँ यहाँ पर होना चाहिए इन्होंने लिखाव है messages इतना सारा content यह इन्होंने लगता है SEO के purpose से बनाया है और इसे यूज कर रहे है Google Ads के लिए तो यह गलती आपको नहीं दोरानी मैं पहले भी आपको बोल चुका हूँ कि Google Ads जब आप लेंडिंग पेज बनाओ आपको इन लोगों जैसे गलती नहीं करनी कि जो इनका वेबसाइट का home page है उसे ही यह Google Ads के लिए यूज करने है इतना आलस नहीं करना है ठीक है जी ऐसे नहीं करना इसमें देखो बहुती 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 मैं इसको out of 10 मैं दूंगा इसको zero number यह जो लेंडिंग पेज है देखो SEO company मानवी नगर जैपूर वैशाली नगर मान सरोवर यह पूरा कुड़ा कछरा फेलाया हुआ इन्होंने SEO के purpose से ठीक है और यह यूज कर रहे हैं Google Ads के लिए तो यह agency है और इसे खुद नहीं पता कि अपनी marketing कैसे करनी है तो भगवान जाने यह बाकी लोगों कि marketing कैसे करते होंगे तो इनको तो यहां से बंद करते हैं zero out of 10 दूसरा खोलते हैं यह है phoenix.com ना जी देखते हैं जी फीनिक्स वाले क्या करने और यहां से करते हैं से इन्होंने तो गर्दाई उड़ा दिया पूरा आप देखो सिर्थ डिजिटल मार्केटिंग डिजिटल मार्केटिंग लिखावा है ट्रस्टेड बाई ब्रैंड चलो कहां कहां यह दिया हुआ है अब आप एक चीज देखो अब अगर मुझे इनके साथ काम करना है तो यह फॉर्म देख रहो कि इतना छोटा बना रखा है यह प्रॉमिनेंट चीज होनी चीहां पर कॉल टू एक्शन होनी चीह बड़ा बड़ा और यह हैड्लाइन क्या डिजि रिवेन्यू ग्रो हो सकता है या नहीं हो सकता क्या आप उसके लिए अच्छा काम कर सकते हो क्या आप उसका रिवेन्यू ग्रो करके उसको दे सकते हो या नहीं दे सकते हो जस्ट डिजिटल मार्केटिंग वर्ड सुनने में तो उसको कोई इंटरस्ट ही नहीं है यह सुनके अब आगे चलते हैं आई प्रोस्पेक्ट एक बहुत बड़ी एजेंसी है तो इनका देखते हैं इनका तो पूरा ही गंद है इनका तो एई बेकार इन्होंने सीधे कोंटेक्टपेज पर भेज़ रहे हैं तो यह तो बिल्कोल ही जीरो बिल्कोल ही बेकार लेंडिंग पैज है लेंडिंग बाकी नीचे यूडमी आ रहा है अबत्तुड़ा और नीचे आते हैं यह देखते हैं किक सो तो वो तो यूजर ऐसी देखके उसके कान खड़े हो जाएंगे अब क्या कहा जा इनके बारे में यह अपने वेबसाइट के होम पेज भेज रहा है इन्होंने इतना कस्ट भी नहीं किया कि यह एक डेडिकेटेड लेंडिंग पेज बना सकें और यह पता नहीं क्या है यह बैनर आ रहा है कुछ ना कुछ लेको अगें वर्थलेस जीरो इनको देखो इस इडिजिटल मार्केटिंग स्ट्रेटेजी ऐर लीकिंग टंस आफ मनी वियर यह टू रस्टू तो यह थोड़ा सा बैटर है यह थोड़ा सा बैटर है बट इसमें भी क्या है अगें इन्होंने डेडिकेटेड लैंडिंग प पेज रहे हैं यह पता नहीं किस टाइप की एजेंसी हैं मेरे तो समझ नहीं आ रहा है क्या कर रहे हैं लोग कि इसको देखते हैं सेक्रेड चैसी को देखा था अगेन जीरो बहुत ही बेकार लेंडिंग पेज़े इसको देखते हैं अभी तक आपने देखा एक भी लेंडिंग पेज बतलब आधे तो लेंडिंग पेज ही नहीं है और जो हैं वो एकदम एकदम रद्धी लिटरली रद्धी अभी देखो हागेन जीरो जी रो इसमें क्रियेटिवीटी नो ने अच्छे दिखाई है बड क्रियेटिवीटी से मतलब नहीं है हमारा मैसेज क्लियर होना चाहिए और यहा है तो उसे कुछ हुनी पता चल रहा हुँ ऑँ इमेजिन कोई बारवी पास बंदा आ रहा है यहां पर उसे क्या पता चलेगा कि यह लोग क्या करेंगे उसके लिए बैलेंस ऑफ क्रियेटिविटी एंटेलिजेंट सड़ी कुछ ही नहीं पता चले एकदम रद्धी लेंडिंग पेज तो इस सारे लेंडिंग पेज किसी काम के लेंडिंग पेज नहीं है यह लिटरली किसी काम के लेंडिंग पेज नहीं है इस type के आप landing pages बनाओगे तो literally you will be wasting money और अगर ये agencies अपने लिए ऐसा landing page बना रही है तो एक clients के लिए क्या बना रही होंगी you can imagine ठीक है जी so that's it from this lesson